सो हेलो गाइस आज हम लोग करने वाले हैं story the fortune teller जो लिखी गई है बाय Karel Capek. वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। इस story की स्टार्टिंग में राइटर ने ये बताया है कि ये story चेस्कोस्लोवाकिया, फ्रांस, जर्मनी जैसी जगह नहीं हो सकती, क्योंकि वहाँ के जजेस पनिशमेंट लेटर ऑफ़ लॉ के बेसिस पर देते हैं, ना कि कॉमन सेंस पर। इंग्लैंड ही एक ऐसी जगह है जहाँ पर पनिशमेंट कॉमन सेंस के बेसिस पर दी जाती है। इस story के मेन करेक्टर हैं मिसेज एडिथ मेयर्स, जो एक बहुत ही रिस्पेक्टफुल लेडी हैं, लेकिन इन पर एक डिटेक्टिव की नज़र थी, जिसका नाम था इंस्पेक्टर मैकलरी। उसको ये नहीं समझ आ रहा था कि ये लेडी किस तरह से पैसे कमाती है और मिसेज मेयर्स के बारे में बोला जाता था कि वो एक Fortune Teller हैं। वो बहुत ही शानदार ज़िंदगी जी रही थी। बहुत लोग उनके पास रोज़ मिलने के लिए आया करते थे। डिटेक्टिव मैकलरी ने यह बात अपनी वाइफ को बताई कि उसे लगता है कि मिसेज मेयर्स कोई प्रोस्टिट्यूट का बिज़नेस करती हैं या फिर वो कोई फॉरेन कंट्री से आई हुई जासूस हैं। मिस मैकलरी ने अपने हस्बैंड से कहा कि मैं तुम्हारी इस केस में हेल्प करती हूँ। मिस मैकलरी ने अपनी वेडिंग रिंग उतार दी और अपना हुलिया एक 20 साल की लड़की की तरह बना लिया और मिसेज मेयर्स के घर चली गई। मिस मैकलरी ने मिस मेयर्स को अपना नाम जॉन्स बताया और उन्होंने उनसे कहा कि मैं यहाँ पर अपना फ्यूचर जानने के लिए आपके पास आई हूँ। मिस मेयर्स ने एक pack of card miss McLeary के सामने रख दिया और उन कार्ड्स को पाँच हिस्सों में बांटने के लिए कहा। उन बांटे हुए कार्ड्स को देखते हुए मिस मेयर्स ने मिस मैकलरी को कहा कि तुम्हारी बहुत जल्द एक अमीर आदमी से शादी होने वाली है, जो तुम्हें कहीं बहुत दूर समुद्र पार ले जाएगा। लेकिन मिसेज मेयर्स ने यह भी कहा कि तुम्हारे एक अंकल इस शादी में रुकावट डालने की कोशिश करेंगे, लेकिन तुम इस बात पर बिल्कुल भी ध्यान मत देना। मिस मैकलरी ने मिस मेयर्स को उनकी फ़ीस एक पाउंड दी और वो वहाँ से जाने लगी। लेकिन जाने से पहले उन्होंने मिसेज मेयर से पूछा कि वो अपने अंकल से कैसे छुटकारा पा सकती हैं। उन्होंने साथ में एक झूठ और बोला कि मेरे अंकल पुलिस में काम करते हैं। मिस मेयर्स ने मिस मैकलरी से कहा, तुम अपने अंकल को बोलना कि उन पर एक बहुत ही बड़ी मुसीबत आने वाली है और उनको ये कहकर मेरे पास भेज देना। मिस्टर मैकलरी ने अपनी वाइफ की इन्वेस्टिगेशन को देखते हुए मिस मेयर्स पर कोर्ट में केस फ़ाइल कर दिया। तो मिस मेयर्स को कोर्ट में मिस्टर कैली, जो मैजिस्ट्रेट थे, उनके सामने आना पड़ा।
उन्होंने उनसे उनके फॉर्च्यून टेलिंग के बिज़नेस के बारे में पूछा और मिसेस मेयर्स ने रिप्लाई दिया कि वो अपने लिविंग के लिए ये सब करती हैं। मैजिस्ट्रेट ने उनके सारे चार्जेस उनके सामने पढ़े और मिस मैकलेरी वहाँ पर विटनेस बनकर आई और उन्होंने वहाँ पर बताया कि मैं ऑलरेडी मैरिड हूँ और एक डिटेक्टिव की वाइफ हूँ और मिस मेयर्स ने जो मुझसे मेरे फ्यूचर के बारे में कहा था, वो कुछ भी सच नहीं निकला। इस बात का रिप्लाई देते हुए मिस मेयर्स ने मिस मैकलरी को कहा कि जो कुछ भी हो, तुम्हारी शादी इस साल के एंड से पहले ही किसी अमीर आदमी से ज़रूर हो जाएगी। मिस मैकलरी की बात सुनते हुए मैजिस्ट्रेट ने मिस मेयर्स को फ्रॉड बताया और सदा के लिए उन पर पचास पाउंड का जुर्माना लगा दिया। एक साल बाद magistrate mister Kelly detective McLeary से मिले। उनसे बात करते हुए मिस्टर कैली को पता चला कि मिस मैकलेरी मिस्टर मैकलेरी को छोड़कर चली गई हैं और उन्होंने एक रिच बिजनेसमैन के साथ शादी कर ली, जो उन्हें समुद्र पार ऑस्ट्रेलिया ले गया है। और आखिर में मिसेस मेयर्स की करी हुई प्रिडिक्शन ही सच निकली। तो ये थी हमारी पूरी story जो लिखी गई थी बाय Karel Capek. वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें।